नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में 12 अक्टूबर से आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की होगी शुरुआत। Jharkhand के Hemant सरकार के तीन साल पूरे होने के उपलक्ष्य में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का शुभारंभ 12 अक्टूबर से होगा। कार्यक्रम का आयोजन दो चरणों में करने का निर्णय लिया गया है। पहला चरण 12 से 22 अक्टूबर 2022 तक, वहीं दूसरा चरण 1 से 14 नवंबर 2022 तक संचालित किया जाएगा। मालूम हो कि पिछले साल राज्य सरकार के दो वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। पंचायत स्तर पर शिविर लगाकर ग्रामीणों से आवेदन प्राप्त करने तथा जांच के बाद उन्हें स्वीकृत कर योजना का लाभ स्थल पर ही लाभार्थियों को उपलब्ध कराने की उस पहल को अपार सफलता मिली थी। इस कार्यक्रम के अंतराल राज्य भर में विभिन्न योजनाओं का लाभ प्रदान करने के लिए पैंतीस पॉइंट नौ पाँच लाख आवेदन प्राप्त हुए थे, जिसमें से पैंतीस पॉइंट पाँच छः लाख आवेदन निष्पादित किए गए हैं। Jharkhand में एक बार फिर मौसम का मिजाज बदला हुआ नजर आ रहा है। यहाँ मानसून सक्रिय है, जो हर दिन झमाझम बारिश हो रही है। बता दें, सुबह से लगातार बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने Jharkhand को लेकर ताज़ा अपडेट जारी किया है, जिसमें बताया गया है कि बंगाल की खाड़ी और उत्तरी पश्चिम साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर Ranchi समेत Jharkhand के कई हिस्सों में देखा जा रहा है। बंगाल की खाड़ी में दबाव के चलते अगले दो दिनों तक बारिश होगी। वहीं सात तारीख से मौसम साफ होता दिखाई देगा। Jharkhand के साहेबगंज, देवघर, dumka, गोड्डा, जामताड़ा के कुछ इलाकों में अगले कुछ घंटों में भारी बारिश की चेतावनी है। सीएम Hemant समेत Jharkhand के अन्य राजनेताओं ने मां से राज्य की खुशहाली का मांगा आशीर्वाद। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने शारदीय नवरात्र के महानवमी के अवसर पर मुख्यमंत्री आवास स्थित मंदिर में धर्मपत्नी कल्पना सोरेन और अन्य परिजनों संग पूरे विधि विधान के साथ मां दुर्गा की पूजा अर्चना और कुंवारी कन्या पूजन किया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने मां दुर्गा से राज्य और राज्यवासियों के समग्र विकास, कल्याण, सुख समृद्धि और शांति की कामना की। दुर्गोत्सव की धूम के बीच दिसोम गुरु शिबू सोरेन ने मुख्यमंत्री आवास स्थित मंदिर में मां दुर्गा से आशीर्वाद लिया। इस मौके पर पत्नी रूपी सोरेन समेत अन्य परिवार भी शामिल हुए। गुरुजी ने भी राज्य की शांति और खुशहाली के लिए माता रानी से आशीर्वाद मांगा। दिल्ली में Jharkhand के तेरह नाबालिग बच्चों को तस्करी के जाल से छुड़ाया। राजधानी दिल्ली में Jharkhand से तस्करी कर लाए गए कुल तेरह नाबालिगों को बचाया गया है। इन तेरह नाबालिगों में से बारह नाबालिग लड़कियां हैं। इनमें से एक चौदह साल के लड़की गर्भवती भी है। ये सब नाबालिग Jharkhand की राजधानी Ranchi से 40 किलोमीटर दूर खूंटी जिले के रहने वाले हैं। Jharkhand सरकार से मिली जानकारी के अनुसार सभी नाबालिगों को बचा लिया गया है। बता दें, पुनर्वास संसाधन केंद्र नई दिल्ली के नोडल अधिकारी ने बताया है कि समाज कल्याण विभाग, बाल संरक्षण विभाग और मानव तस्करी विरोधी इकाई की संयुक्त टीमों ने इन नाबालिग बच्चों को बचाया है।
टाटा नगर से पटना तक चलेगी तेजस। Jharkhand के टाटा नगर स्टेशन से सेमी हाई स्पीड की तेजस एक्सप्रेस चलेगी। आईआरसीटीसी अभी मुंबई, दिल्ली एवं अन्य मार्गों पर तेजस ट्रेन चला रही है, जिसे लोग स्पीड के कारण पसंद कर रहे हैं। यात्रा में समय कम लगने के साथ विभिन्न सुविधाएं भी उपलब्ध हैं। बता दें, दक्षिण पूर्व रेलवे जोन तेजस ट्रेन के लिए भीड़ वाला मार्ग खोजने में जुटा है, ताकि साढ़े सात सौ से ज़्यादा क्षमता वाली ट्रेन खाली न जाए। जानकार बताते हैं कि टाटा नगर से पटना समेत अन्य किसी एक मार्ग पर तेजस दौड़ेगी। 160 से 180 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलने वाली तेजस ट्रेन से लोग सात से आठ घंटे में पटना पहुंच सकेंगे। आधी रात को सड़क पर डटी रही उपायुक्त विजया जाधव। कोरोना महामारी की वजह से दो वर्षों के अंतराल पर हो रही दुर्गा पूजा से शहर की सड़कों पर काफ़ी भीड़ है। पूजा पंडालों में उमड़ने वाली भीड़ को देखते हुए जिला प्रशासन अलर्ट मोड पर है। पूर्वी सिंहभूम जिला के उपायुक्त विजया जाधव व वरीय पुलिस अधीक्षक प्रभात कुमार ने महाअष्टमी की देर रात दो बजकर तीस मिनट तक सिटी एसपी के विजय शंकर, एसडीएम और अन्य जिला दंडाधिकारी, अपर उपायुक्त, जिला परिवहन पदाधिकारी समेत सभी वरीय व सुपर जोनल पदाधिकारी के साथ सड़कों पर डटी रही। इस दौरान प्रमुख चौक चौराहों में जाम की समस्या नहीं रहे। पंडालों संवेदनशील, अति संवेदनशील क्षेत्र में गश्त को लेकर जरूरी दिशा निर्देश भी देती रही। गिरिडीह के तेलोडीह में माहौल बिगाड़ने की साजिश। गिरिडीह के तेलोडीह में मंगलवार को शरारती तत्वों की कारस्तानी से दो समुदायों के बीच तनाव उत्पन्न हो गया। हालांकि पुलिस प्रशासन की सक्रियता से मामले को शांत करा लिया गया। घटना के बाद तेलोडीह को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया है। मामले में पुलिस ने चार लोगों को हिरासत में लिया है। बताया जाता है कि शरारती तत्वों ने धर्म विशेष के लोगों की धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाने का प्रयास किया। मस्जिद में एक युवक को गलत हरकत लघुशंका करते नमाज पढ़ने गए लोगों ने देख लिया। इसे देख लोग आक्रोशित हो गए। देखते ही देखते माहौल गर्म हो गया। दोनों समुदाय के लोग आमने सामने हो गए। गुमला में दुर्गा पूजा पर बलि के दौरान बच्चे की गई जान। गुमला जिले के घाघरा थाना क्षेत्र के लालपुर गांव में मंगलवार को दुर्गा पूजा के अवसर पर गांव के ही पूजा पंडाल में सार्वजनिक रूप से एक के बाद एक बकरे की बलि देने के दौरान बलुआ टूटकर तीन वर्षीय बच्चे विमल उरांव को जा लगा, जिससे बच्चा गंभीर रूप से घायल हो गया। बच्चे को इलाज के लिए तत्काल घाघरा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया जा रहा था, लेकिन उसने रास्ते में ही दम तोड़ दिया। इस भीषण हादसे ने दुर्गा पूजा के चटक रंग को फीका कर दिया है। हर कोई सदमे में है।
छत्तीसवें नेशनल गेम्स में Jharkhand को एक और स्वर्ण। गुजरात में चल रहे छत्तीसवें नेशनल गेम्स में Jharkhand को एक और गोल्ड मेडल जीत लिया है। पुरुष के एकल मुकाबले में बोकारो के तीरंदाज गोल्डी मिश्रा ने अपने नाम की ही तरफ गोल्ड पर निशाना लगाने में सफलता हासिल की है। इससे पहले लॉन बॉल के महिला फोर इवेंट में टीम ने पहला स्वर्ण जीता था। बता दें, बोकारो के चंदर कियारी के रहने वाले गोल्डी मिश्रा शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। तीरंदाजी में वह नेशनल चैंपियनशिप रह चुके हैं। गोल्डी मिश्रा का मुकाबला पंजाब के आज़ाद वीर सिंह के साथ हुआ था। Ranchi शहर के पाँच स्थानों पर होगा रावण दहन, डीसी एसएसपी ने लिया जायजा। Ranchi के पाँच स्थानों पर रावण दहन के कार्यक्रम आयोजित होंगे। इसको लेकर Ranchi डीसी राहुल कुमार सिन्हा और एसएसपी किशोर कौशल ने मोराबादी, अरगोड़ा, एचईसी, शालीमार, हुंडरू और तुप्पूदाना में होने वाले रावण दहन कार्यक्रम की तैयारियों का जायजा लिया। साथ ही सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से बेहतर व्यवस्था के लिए संबंधित पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। इस मौके पर Ranchi डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने बताया है कि इस वर्ष Ranchi में पाँच स्थानों पर रावण दहन कार्यक्रम प्रायोजित है। मोराबादी, अरगोड़ा, एचईसी, शालीमार, हुंडरू और तुप्पूदाना में कई वर्षों से रावण दहन का कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इस वर्ष भी बड़े पैमाने पर रावण दहन कार्यक्रम की तैयारी की गई है। निरीक्षण के दौरान डीसी Ranchi ने सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। सिमडेगा के स्कूली बच्चों को पढ़ाई लिखाई के साथ मानसिक और शारीरिक शिक्षा पर जोर। सिमडेगा के सलडेगा स्थित सरस्वती विद्या मंदिर में एकल अभियान का आयोजन हुआ। इस मौके पर अभ्युदय यूथ क्लब की ओर से अंचल स्तरीय खेलकूद प्रतियोगिता सह सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत अतिथियों द्वारा सम्मानित रूप से मां भारती की तस्वीर के समक्ष दीप प्रज्वलित कर एवं मंत्रोच्चारण के साथ पूजन कर किया गया। कार्यक्रम में सभी आमंत्रित अतिथियों ने सभी बच्चों को आशीर्वाद देते हुए अपने विचार प्रकट किए। कुर्मी समाज के आंदोलन को जेएमएम जिम्मेदार सालखन मुर्मू। एसटी में शामिल करने को लेकर कुर्मी समाज ने एक बार फिर आंदोलन की चेतावनी दी है। वहीं इस मुद्दे पर आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा है कि जन आंदोलन करने का अधिकार सबको है। इस पर एक्शन के खिलाफ आदिवासी समाज में व्यापक प्रक्रिया भी लाजमी है। उन्होंने झामुमो पर हमला बोलते हुए कहा है कि कुर्मी कुर्मी महतो को एसटी बनाने के मुद्दे के लिए वो सबसे अधिक दोषी हैं, क्योंकि इस पार्टी ने वोट के लालच व स्वार्थ के लिए कुर्मी महतो जाति को एसटी बनाने के लिए समर्थन देकर भड़काने का काम किया। झामुमो के सभी सांसद विधायकों ने 8 फरवरी 2018 को हेमंत सोरेन के नेतृत्व में तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास को हस्ताक्षरित ज्ञापन भी दिया था। उन्होंने कहा है कि झामुमो का यह फैसला आदिवासी विरोधी है और यह आदिवासियों के नरसंहार का रास्ता प्रशस्त करता है। धन्यवाद।